Hello friends, welcome to Indian Study. Indian Study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Gk का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स UP jail warder के लिए, यूपी बीएड के लिए, UP SI जितने भी आपके एग्जाम होने हैं उन सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन के राष्ट्रमंडल खेल 2018 में पदक तालिका में भारत में कौन सा स्थान प्राप्त किया, ये हमसे पूछा गया है। अब आप सोच रहे होगे कि 2018 ही करंट क्यों पढ़ा रहा। अरे भैया, राष्ट्रमंडल खेल लेटेस्ट जो है वो 2018 वाले ही है, इसके बाद हुए ही नहीं है। तो यही आपके लिए लेटेस्ट Current affairs हो गई अगर खेल के रूप में देखा जाए, खेल कूद में, समझ रहे। तो ये आपको इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए और आपको याद भी करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो पदक तालिका में भारत का क्या स्थान रहा था? तीसरा स्थान रहा था भारत का, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। एशियाई खेल 2018 में भारत ने कुल कितने पदक जीते? तो एशियाई खेल 2018 में भारत ने जो पदक जीते थे वो जीते थे 69, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जल्दी बताओ कि पृथ्वी दिवस हम कब मनाते हैं। तो पृथ्वी दिवस की अगर हम बात करें तो प्रत्येक वर्ष हम 22 अप्रैल को मनाते हैं। 24 मार्च ये जो, जो लिखा हुआ है इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर हम टीबी दिवस बनाते हैं, टीबी डे बनाते हैं, तो याद कर लीजिएगा, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। फिलहाल तो पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है। राष्ट्रीय गान के रचयिता कौन है? आप सभी लोग जानते हैं, इन्होंने भारत के अलावा बांग्लादेश का भी राष्ट्रीय गान लिखा, ठीक है ना, अमार सोनार बांग्ला, इस तरीके से है। हमारा तो जनगण मनगण अधिनायक जया है, तो वो तो आपको याद ही होगा, है ना। तो राष्ट्रीय गान के जो रचयिता है वो कौन है? वो है आपके रविंद्रनाथ टैगोर, यानी कि पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत में मत देने का अधिकार निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार है? मत देने का अधिकार संवैधानिक, मौलिक, प्राकृतिक या वैधानिक। तो देखो ये एक वैधानिक अधिकार है, समझ रहे हैं। भारत में मत देने का अधिकार जो है वो वैधानिक अधिकार है और 18 वर्ष की आयु तक के जो नौजवान होते हैं वो मत दे सकते हैं, अपना वोट दे सकते हैं। और 18 वर्ष जो आपकी आयु निर्धारित की गई थी इकसठवें संविधान संशोधन 1989 के द्वारा तय की गई थी, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोहे का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा होता है? तो लोहे का जो सबसे ज़्यादा शुद्ध रूप होता है वो होता है आपका पिटवा लोहा, यानी कि दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। कच्चे फलों को पकाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो कच्चे फलों को पकाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत मोटर द्वारा विद्युत ऊर्जा का रूपांतरण किसमें होता है? तो विद्युत मोटर जो है वो विद्युत ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करती है? यांत्रिक ऊर्जा को, यांत्रिक ऊर्जा में, समझ रहे। तो जो इलेक्ट्रिक एनर्जी है ये मैकेनिकल एनर्जी में क्या होती है, कन्वर्ट होती है विद्युत मोटर के द्वारा। तो यहाँ यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा, तो इसको याद रखिएगा। रक्त का थक्का जमने में कौन सा विटामिन सहायक होता है, ये हमसे पूछा गया है।
अच्छा, एक बात और जान लो कि कल एक क्वेश्चन करवाया था मैंने कि जल का अधिकतम घनत्व किस डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है, तो वहाँ 4 डिग्री सेंटीग्रेड कर लीजिएगा, ठीक है ना। मैंने वहाँ पर ऑप्शंस नहीं देखा, सी ऑप्शंस में दिया था 4 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, और वहाँ पर मैंने माइनस फोर आपको टिक करवा दिया। तो इस तरीके से दोस्तों माफ़ी मांगना चाहूँगा कि लगातार 2 दिन जो टेस्ट लिए वहाँ पर मेरे से गलती हो गई, मेरी ही गलती है, लेकिन मैं अपनी गलती को एक्सेप्ट कर रहा हूँ, इसलिए इतना तो आप समझ सकते हैं। तो इसलिए जो रेगुलर स्टूडेंट है जो हमारी वीडियो को देखते हैं तो प्लीज़ दोस्तों माफ़ ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है ना। तो मैं आपको यहाँ पर अपडेट भी कर दे रहा हूँ कि रक्त का थक्का जमने में कौन सा विटामिन सहायक होता है, तो वह होता है आपका विटामिन के, ठीक है ना। चौथा ऑप्शन करेक्ट। सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब की थी या गठन कब किया था? फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन तो कब किया था? ये 1939 में किया था। पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो सिंपल है, भारत के जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का जो कार्यकाल होता है ना, वो कितना होता है? तो टैग कैग का जो कार्यकाल होता है वो होता है छः वर्ष का। तीसरा ऑप्शन करेक्ट, ठीक है। मैग्सेसे अवार्ड प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय कौन था? मैग्सेसे अवार्ड, तो मैग्सेसे अवार्ड प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय थी किरण बेदी। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सी जांच किसी बच्चे के पिता का होने का निर्धारण करती है? तो कौन सी जांच? तो आपका सही आंसर हो जाएगा डीएनए फिंगरप्रिंट। तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रा आपूर्ति निम्नलिखित में से किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? जल्दी बताओ। मुद्रा आपूर्ति, तो मुद्रा आपूर्ति किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? तो सही आंसर हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। और रिजर्व बैंक की जो स्थापना 1935 में हुई थी और इसका नेशनलाइजेशन यानी कि राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। हर बार बताता इसलिए हूँ क्योंकि हर बार आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं ये वाले क्वेश्चंस, ताकि आप लोगों को याद बना रहे। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जल्दी बताओ। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो का जो मुख्यालय वो कहाँ स्थित है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट नहीं बल्कि मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लो। जब से जो चंद्रयान 2 आपका, आप ये मान लीजिए लॉन्च हुआ है ना, तब से ये क्वेश्चन तो मोस्ट इंपॉर्टेंट बन गया आपका, समझ रहे? तो कहाँ पर स्थित है इसरो का जो हेडक्वार्टर है? तो सही आंसर हो जाएगा बेंगलुरु में, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन करेक्ट। बिरजू महाराज के शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं। बिरजू महाराज की बात हो रही है, बिरजू महाराज के शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं। तो बिरजू महाराज जो है ये कथक से संबंधित हैं। किससे? कथक से। चौथा ऑप्शन करेक्ट। प्रिटोरिया किस देश की राजधानी है? प्रिटोरिया किस देश की राजधानी है? तो प्रिटोरिया जो है ये दक्षिण अफ्रीका की राजधानी है। किसकी? दक्षिण अफ्रीका की। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। यूनेस्को में विश्व विरासत स्थल में शामिल भारत स्थल का नाम बताइए, यानी कि इनमें से कौन से स्थल जो है वो यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल में जा शामिल है और वो भारतीय स्थल भी हैं। ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क बिल्कुल है।
नालंदा विश्वविद्यालय बिल्कुल है। अहमदाबाद अभी हाल ही में शामिल किया गया, तो ये भी है। अभी हाल ही में जयपुर भी शामिल किया गया, जयपुर के परकोटे को, ठीक है ना। तो उपरोक्त सभी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। प्रसिद्ध उपन्यास चंद्रकांता के लेखक कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो चंद्रकांता के जो लेखक है उनका नाम है देवकी नंदन खत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है आपका लखनऊ में। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, मरीचिका जिसको मिराज कहते हैं बनती है, किससे बनती है? तो जो मरीचिका की घटना है, मरीचिका की घटना क्या होती है, जैसे आप रेगिस्तान में कहीं जा रहे हो तो आपको एक चमकीला सा पदार्थ दिखता है, आपको ऐसा लगता है कि वो तालाब है, छोटा सा तालाब है, तो अपनी प्यास बुझाने उसके पास जाते हो। जैसे ही आप पास जाते हो तो वो और दूर चली जाती है, तो उसको मरीचिका की घटना कहते हैं। ये मरीचिका की घटना के कारण होता है। तो मरीचिका जो बनती है वो किस कारण बनती है? उसका कारण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन या अपवर्तन एवं प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन से। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। भारत के राष्ट्रपति को पद से कौन हटा सकता है? तो देखो, भारत के राष्ट्रपति को अगर आपको पद से हटाना है तो संसद की अनुमति के बगैर नहीं हटा हटा सकते, यानी कि दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। ठीक है, वो महाभियोग की प्रक्रिया होती है, फिर वो आ, अलग ही पूरा प्रावधान है। किस आयु वर्ग के बच्चों को बाल श्रम माना जाता है? जल्दी बताओ। तो आपका सही आंसर हो जाएगा जो चौदह वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं उनसे अगर कोई भी काम करवाता है तो उसको बाल श्रम के या बाल श्रमिक के रूप में जाना जाता है। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर गवर्नर जनरल कौन था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो कौन था? कैनिंग था, यानी कि दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। इसराइल की संसद का नाम क्या है? तो इसराइल की जो संसद है ना उसका नाम है नेसेट। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। इसराइल के संबंध भारत के साथ मोस्ट मोस्टली आप ये समझ लीजिए कि काफ़ी अच्छे हैं, तो इसलिए ये क्वेश्चंस आपसे पूछ लीजिए पूछ लिए जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? नेशनल डिफेंस एकेडमी खड़कवासला में स्थित है, ये बिल्कुल ठीक है। इंडियन मिलिट्री एकेडमी देहरादून में स्थित है, ये भी बिल्कुल ठीक है। उसके बाद Indian service staff college Wellington में स्थित है, ये भी आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो भैया सभी के सभी ठीक हैं, तो चौथा ऑप्शन करेक्ट है। उपरोक्त तो सभी जो हैं वो सुमेलित हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय भारत का शासक कौन था? ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1600 में हुई थी, उस समय भारत के शासक कौन थे? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? बिल्कुल ठीक, अकबर। यानी कि इस क्वेश्चन का कौन सा पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि अकबर का जो कार्यकाल था वो 1556 से लेकर 1605 तक था और ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1600 में हुई थी, तो इसलिए अकबर। ठीक है। अष्टांग मार्ग या अष्टांगिक मार्ग के सिद्धांतों का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये महात्मा बुद्ध ने किया था। पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जयपुर, दिल्ली, मथुरा और उज्जैन में जंतर मंतर के नाम से वैधशाला का निर्माण किसने करवाया? यही पूछ लिया जाता है कि भैया जंतर मंतर है वो कहाँ कहाँ स्थित है, तो ये किसने करवाया था? राजा सवाई जय सिंह ने करवाया था। यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन करेक्ट।
द्वितीय पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र के विकास पर सर्वाधिक बल दिया गया था? तो किस क्षेत्र के विकास पर दिया गया था सबसे ज़्यादा बल? उद्योग के क्षेत्र पर। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद की न्यायिक तथा प्रशासनिक व्यवस्था को किस वर्ष पृथक कर दिया गया था? तो किस वर्ष कर दिया गया था? 1947 में, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कोणार्क किस लिए प्रसिद्ध है? कोणार्क जो है वो किस लिए प्रसिद्ध है? तो कोणार्क में सूर्य मंदिर स्थित है, यानी कि पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पर्यावरण का निर्माण कैसे होता है? तो पर्यावरण का जो निर्माण है ना, वो जब आपके जैविक घटक मिले, अजैविक घटक मिले, जीवीय घटक मिले और प्राकृतिक घटक मिले, तो इन सभी से क्या होता है? पर्यावरण का निर्माण। तो उपरोक्त सभी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी कंप्यूटर अथवा इंफॉर्मेशन सिस्टम या नेटवर्क में अनाधिकृत रूप से घुसपैठ करना और डाटा से छेड़छाड़ करना क्या कहलाता है? तो इसको हम क्या कहते हैं? हैकिंग। यही तो आजकल बहुत हो रही है। मुझे तो बहुत डर लगता है अपने यूट्यूब चैनल को लेकर के, क्योंकि दोस्तों मैं अकेला ही काम करता हूँ और इतना ज़्यादा मैं डिजिटली नहीं हूँ। जी हाँ दोस्तों, आप ये मान सकते हैं, क्योंकि अभी भी मुझे अच्छे से एडिटिंग नहीं आती है। जब मैं फेस कैम वीडियो बनाता हूँ तो उसमें मैं इतने अच्छे से एडिटिंग नहीं कर पाता हूँ, लेकिन हाँ निरंतर सीखता रहता हूँ। तो इसलिए दोस्तों मुझे मतलब कुछ और यूट्यूबर हैं, उनने बोला कि एक बैकअप चैनल बनाओ अपना और स्टूडेंट से या जो भी तुम्हारी ऑडियंस है उससे बोलो कि उस चैनल को सब्सक्राइब करो बैकअप चैनल के रूप में। क्योंकि दोस्तों अगर कल के दिन खुदा ना खास्ता ऐसा हो, अगर कुछ हो जाए तो मैं एक बहुत छोटा सा क्रिएटर हूँ, तो मैं अपनी बात कहाँ तक पहुँचा पाऊँगा। तो इसलिए दोस्तों एक बैकअप चैनल, जैसे अभी एग्जामपुर के साथ हुआ था, ठीक है ना, लेकिन हालांकि बहुत अच्छी बात है कि दो तीन दिन के बाद उनका चैनल वापस आ गया, लेकिन एग्जामपुर बहुत बड़ी टीम है, मैं एक अकेला बंदा हूँ, तो आप समझ सकते हो, ठीक है ना। तो अगर आप लोग राय दोगे तो मैं अपना बैकअप चैनल बनाऊंगा और आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा, इतना तो आपका काम बनता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का जो मुख्यालय है ना, ये दिल्ली में स्थित है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा पदार्थ बिजली के प्रवाह को कोई प्रतिरोध प्रदान नहीं करता? कौन सा पदार्थ है? तो वह आता अतिचालक, दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। और लास्ट क्वेश्चन, विकिपीडिया के संस्थापक का नाम क्या है? बता दो, बढ़िया सा क्वेश्चन है और ये स्टैटिक Gk का क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में मोस्टली ऐसे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो इस क्वेश्चंस का आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि विकिपीडिया के जो संस्थापक हैं उनका नाम क्या है, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आपके 38 Gk के क्वेश्चंस जो कि मैंने आज आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को एंड तक आप देखें तो इस क्वेश्चंस का आंसर देके जरूर जाइएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।